एक दादा बैठे हैं जो शेरों को खाना देते हैं रोज उनकी मान में गुस कर जैसे खास का टाइगर लाइन लिपर्ड जो हैं उनके बाई बार्थ उनको प्रकृति की देन होती कि वह हिंसक ही नेचर के होते हैं कि किसी जानवर ने आप पर कभी अटाक करने की कोशिच की हो खाना देते समय जैसे हिंसक जीव है वो तो आकरमंण करे गए देखिये प्यार की भाडशा हर कोई समस्ता है वो चाहिए इंसान हो फिर कोई जानवर हो और जानवर पर भी शाकाहरी हो या मांसाहरी तो आज ये स्टोरी आपको दिखाने के पीछे का साथ तोर पर मकसद है कि जो मांसाहरी जीव होते हैं जो हिंसक जीव होते हैं जब उन्हें कोई खाना देने आता है तो उसके बाद जो खाना देने वाला है और जो हिंसक जीव है उसके बीच भी एक मधूर संबंद एक बॉंडिंग एक रिष्टा बन जाता है तो ऐसे ही रिष्टे पर आज एक छोटी से रिसर्च करने की कोशिश करेंगे मेरे साथ में एक दादा बैठे हैं जो शेरों को को खाना देते हैं रोज उनकी मान में गुस कर उन्हेंग खाना कहला ते हैं अगो पर और आते हैं तो मतलब खाना लेके आते हैं तो इन लोग मतलब नजदिक आ जाते हैं मतलब जैसे आप इधर जेरी लिए टों केज बनाया गया है तो गिसिश bringing असका होता कि आप आ गए हैं वह देखके मतलब समझ जाते हैं कि खाना लेके आ गए हैं अच्छा जब आते हैं और आप यहां से दर्वाजा खोलते हैं और जो मांस का तुकड़ा है अंदर डालते हैं उसके बाद उनका प्रतिक्रिया है वो क्या रहती है वो यह कब मतलब गेट खुले तो हम सब्स्ट जाके वहां करने खाएं इस टाइब का ट्योंकि बाहर का गेट बंद कर देते हैं और अंदर को फिर देते हैं उसके बाद फिर उसको बंदकर टूरते हैं वहोम बाइट है तो शे। को भी देते हैं और यह जो और जयसे तेन्द्वा वगर है तो उनको भी खाना देते होंगे और भी आग्या अंग मेध्याल है और घड़ियाल है इनको भी खाना वगर हुऔगे तो प्हेशालिक एक której दूसरे ग्रूप का लिध्याल कर देते हैं हम अंथ्या क्षोरी कारेकाल के दौरान कभी ऐसा हुआ है कि किसी जानवर ने आप पे कभी अटेक करने की कोशिश की हो खाना देते समय में या कभी कोई हिंसक आचरंड किया हो नहीं जी नहीं कभी अभी तक तो हुआ नहीं मतलब ऐसा मतलब कोई अपने को दिखा है कि अपने को मतलब हमला करने वाला है या कोई गुर्रा के मतलब ऐसा नजदीकार है इस टाइप का नहीं अभी तक हुआ है मैत्री गार्डन प्रबंदन से मेरे साथ में एक और भाइस सबाधिकारी है और वो भी यहां पर जानवरों के आहार विहार और उनके आचरन के संबन में गंभिर रहते हैं और रि पाएगा तभी उसको कुछ ना कुछ मैसर हो पाएगा तो सबसे पहले अपना नाम बताएंगे और इंके सवभाव के बारे में इनसान की इस हिंसक जी उससे जो करनेक्टिविटी है उसके बारे मताईगे नाम पहले मेरा नम बन पांटिल है यहां पे मैं कमपॉंडर पोस् उसके बाद हम लोग प्रबंधन की जनकारी देखर के प्रबंधन के उनको सुझना का अंसार से जैसा उनका अंसार इनका देख भल किया जाता है जो बिमार रहते हैं तो जो एक्टिविटी रहती है वो किस तरह से संदेश पहुंचाने कोशिश करते हैं कि हमें आपकी है और हमारे तरफ लोड करके देखें कि हमारे ऐसा कुछ मदद किये जिसे हमारा वाड़ी कोई टीटमेंट दे सके इस तरह से उसमें मुमेंट देखने को मिलता है जी जी हर पसुपक्षी में कुछ ना कुछ संकेत देने की गुण होते हैं जैसे कि खाना देने वाले को जै कि अगर पालतू पक्षी है उसकी कटोरियां हिला दो तो वो चैकने लगती है और हिंसक पशू है वो जैसे अब दादा बता रहे हैं कि अंदर आते ही साथ में उनकी एक्टिविटी शुरू हो जाती है और इनने पैचानते भी हैं तो इस तरह की जो मान सिकता है एक जानव देते हैं तो वो पूछ हिलाता है गईया है उसे अगर खाना देते हैं तो वो गले को सहलाने कहती है इनकी जो एक्टिविटी या रियक्शन है वो क्या रहता है इसमें रहता है जैसा हम लोग उनके करीब में जाने का बाड़े पर बैढ़ते हैं केज पर क्या रहता है पू कैसा लगता है यहां पर जब आप इनको खाना देते ऊत्य आम विहरां कि जीव आप लोग जिनको खाना देते हैं वो नहीं रहते किनी कारणों से अगर उनको शारिक तकलीफ हो या कोई उनके देहांत हो जाए उस वक्त मनों भाव कैसे चलते हैं मन उस्तिति कैसे जलती है कि जैसा आप उनको बच्पने से पाले रहते हैं तो दुखी होता है मतलब ज सक को एक प्रकार सा of शिकार से जुड़ा जा सकता है लेकिन यहाँ पर केज में तो जो हिंसा का भावा आता है कभी-कभी तो गुराते हों ग forts कभी तो suppression कभी चिलाना या कुछ कर ते-शुआयां वह किस वज़य से आ पाती जैसे उसको क्या हिंसा करना भावना इसके वज़े साथा है ये उनको कोई छेड़ने का प्रयाज करें कोई वेक्तियादी उनको छेड़ता है तो गुसे में आकर के हिंसा करना प्रयाज करता है लेकिन हमारा जू में उस तरह से ऐसा कोई जानवार विसेस कोई देखने को ने म तो इसमें थोड़ा सा अपने आपको थोड़ा सा उधानी होना है, जानौरों को बचा के चलना है, इस तरह से हम लोग देख भाल करते होंगे, जैसे दादा आप नाम से भी बुलाते होंगे, क्या क्या नाम रखे हैं इनके जैसे और भी यहां तो आप नाम बुला रहे थे? बाहर है, केज के बाहर है, तो वो बराबर पहुंसता है आपकी आवास सुने की? और उस रिष्टे के बारे में बात करने की हमने कोशिश की साथ तोर पर ये बताने की कोशिश है कि प्यार की भाषा हर कोई समझता है चाया वो एक हिंसा करने वाला जानवर हो और इंसान भी समझता ही है तो लगातार बेग साहब और मेत्री गाडन प्रबंधन लगातार इस क पूँप कोई मेरी इलाज की वेवस्टा करें और अगर भूक लगती है तो बेग साब है बेग साब जैसी पहुंचते हैं तो जैसे और भी लोग हैं जो यहां पर इस तरह काम कर रहे हैं तो जैसा ही पहुंचते हैं तो वो एक मधूर रियक्शन देता है और उन्हें लगता है कि अब मेरे भूग की शान्ती का प्रबंद हो चुका है मेरे जो अन्द आता है मुझे जो खाना खिलाने वाले लोग है वो पहुंच चुके हैं तो उसका जो प्यार का रियक्शन असजा हाँ है डेगे हिंसा और प्यार के बीच में जो अधारी क्सित लाइन होती है उसको निभाने का मोग मैंधरी गार्डन में वहां जो वांवरों से visionary था होते हैं जो उन्हें कहाना क्हिलाते हैं जो उन्हें से रोज बातें करते हैं उनके आचार वेवार को समशते तो एक बारिक सी लाएन को maintain करते हैं, लेकिन इन सब के भीश में खत्रे भी हैं, हिंसक जनवर जो हैजrem वो अचानक से हिंसा भी कर बैटते हैं, लेकिन आज तक ऐसी घटनाय नहीं Coming को ऊतीत हैं, इस बारे मैं जो उनकी मनोविट्टि है, जो उनसे रोज यूस्टू रहे, जो उनने नाम लेकर पुकारे बादचीत करें, तो उसके बाद जो उनका आचार वेवहार रहता है, वो किस तरका होता है? जो उनके बादचीत अचार वेवहार इंचार वेवहार रहता है, विससे देखा जाए, तो हिंसक जानुर हैं जैसे मुष्पार्ट जो उनके बाइबर्थ प्रक्रतिकी देन होती कि वह रहатी हैं, लिकिन जब उनको प्यार से पाला जाता है, खासकर जूद में इस्पेस्टल केयर किया जाता है, तो जो खाना देने वाले हैं, जो जूद कीपर्स होते हैं, जो उनके साथ रख रखाओ करते हैं, उनके साथ एक अटेज्मेंट बांडिंग हो जाती है, तो उनका वहार जब भी वह जब जाते हैं, तो दूर से यहां जाता है तौ जो इसमें गटना हुई थी उसमें मतलब गता कि घंज भीपर्ण होते हैं जो धारो ऑगार कि उससे का फीडिंग देते तो पटने जूग की आपंड कि निघनकारी पराप पुरानी घंणा जिसमें क्या हुआ था कि टाइगर बीमार पड़ा था तो उसकी देख बाल के लिए उसकी ट्रीट्मेंट के लिए एक जूक पर फुल टाइम उसको देता था और कई बार रात को रूग भी जाता था और वो पुरी तद से टाइगर का केर कि और वो स्वस्त भी हो गया पता न जो अंपलाइ रोज जो उनसे मिल रहे हैं जैसे आक शेरनी की बार चल ली थी वह उसमें एक आचार वेवार रहता है बुलते हैं जब तक वह वयस्क नहीं हो जाते तब तक उनमें भाव रहता है कि वह बच्चों के प्रती स्वादा आटैक्ट होते हैं तो यहां जो शेरन और मेल से फीमेल थोड़ा कंपरेजिव में लगाओं में ज्यादा प्यार में ज्यादा रिस्वांस करती हैं तो हुआ क्या था कि जब पंदरा अगस को शाथ साथ साल पहले जब अबरबर्थ हुआ था उस दो मेनेक दौरान में बहुत से बच्चों के दो मेनेक बाद उसको बच्चों की बीज में लागाता तो काफी बच्चों का उसमें फ्लो था और जब भी बच्चे आते तो उसका नेचर में आगा कि जब भी बच्चे आते हैं तो यह न को प्यार करने की बहुना होते हैं को काफी towards public towards children के लिए लगा वोता है बडर जैसे maturity आती हैं ये सववां में कमी आती है और जैसे old हो जाते हैं तो इसमें ठोल को तोटलीं इते हैं और मैं इस अंदर में डाला जो ख़णा दे रहे थें ह। बासचीट हुई और उससे बीक़े आपकों टालू कोई से घटना हो जाती तो उनको ऐसा कि जैसे परिवार का कोई सदस्थ चला गया यह जो भाव है यह कैसा एक जो बांडिंग है उसके बारे वाके में तो जो टाइगर करते हैं खासकर टाइगर की ततांद देखा गया है कि जो हमारे जो जूक की परसें उनके साथ इतनी इस्ट्रॉंग बांडिंग हो जाती है अचार विहार तो इस तरह से जो बाणडि शकलता है और यह कहानी आपको पहुंचाने की पिछे ü. यह जो बातें आपको पहंचाने की पिछे साफत्व पर मقस्द है कि इंसान और जान toplam ke बीच प्रूपर को निभानेगाने वाले के ऊपर निर भर करता है कि वो उसको हिंसात्मक होने के बाउजूद अपने कितने करीब लाप आता है अगर आपको ये बातें अच्छी लगी होंगे तो इन बातों को आगे बढ़ा सकते हैं अगर आपको हमारा चैनल पसंद आ रहा होगा तो सब्सक्राइब कर सकते हैं और जो वीडियो के नीचे आपकी कोई राय हो कमेंट बॉक्स आपका है उस राय को कमेंट बॉक्स में जरूर रखें निव वीडियो के अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब करें केपी न्यूस को और बैल आइकन को दबाएं